अनुपुमा सीरियल में अनुपुमा का घरेलू किरदार निभाने वाली अभिनेतरी रुपाली गांगुली आज कल बहुती जादा मशूर होती जा रही है जिसके चलते इन्हें आज घर-घर में पहचाना जा रहा है लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि इनके इतना फेमस हो गांगुली के उन चार सीरियल के बारे में बताने वाले हैं जिन्होंने रुपाली गांगुली की शोहरत के शिकर पर पहुचाया है तो चलिए जानते हैं उन सीरियल के बारे में नमबर एक पर है आपकी अंतरा साल 2009 में प्रसारित हुआ सीरियल आपकी अंतरा में रुपाली गांगुली एक छोटी सी बच्ची अंतरा की मा अनुराधा का किरदार निभाते हुए नजराई थी जिन्होंने मा की ममतमई किरदार को इस तरह से परदे पर पेश किया था कि दर जिसने अपनी रियलिस्टिक स्टोरी की वज़े से दर्शकों से खूब वावाही बटोरी थी और इस सीरियल में गायतरी का किरदार निभाते हुए नजर आई रुपाली गांगुली ने भी इस सीरियल में गायतरी का किरदार निभा कर खूब वावाही के साथ ही अपनी आ सारित हुआ सीरियल परवरिश एक ऐसा सीरियल था जो की आम जिंदगी से जुड़ा हुआ था जिसमें दिखाया गया था कि कैसे माबाब की सीख का असर बच्चों की परवरिश पर पड़ता है यही वज़े है कि अपनी प्यारी स्टोरी लाइन की वज़े से यह सीरियल गुली भी जिन्होंने इस सीरियल में एक एमोशनल और सेंटी मा का किरदार निभाया था जो अपने बच्चों से बहुत प्यार करती थी साल 2004 में टीवी पर प्रसारित हुआ सीरियल सारा भाई वर्से सारा भाई ने तो आते ही इतनी जादा लाइम लाइट बटोरी थी कि यह सीरियल दर्शकों के बीच नंबर वन सीरियल बन गया था क्योंकि सीरियल में सास बहु की लडाई और जो कॉमेडी कूट कूट कर भरी थी उसने इस सीरियल को बहुत रिट करवाया था जिसकी वज़े से रुपाली को भी काफी फेम मिला था क्योंकि सीरियल में रुपाली गांगुली ने बहु की भूमे का अदा की थी जिसकी कॉमेडी ने दर्शकों का खूब दिल जीता था नमबर पांच पर है अनुपमा आखिर में बात करते हैं स्टार प्लस के नमबर वन सीरियल अनुपमा की जो की जब से प्रसारित हुआ है तब से हाईस्ट यार्पी बटोरने वाला सीरियल बना हुआ है जिसे दर्शक बेहत पसंद कर रहे हैं साथ ही पसंद कर रहे हैं इस सीर तो दोस्तों आपको रुपाली गांगुली के इन सभी सीरियल में से कौन सा सीरियल सबसे जढ़ा पसंद है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही ऐसी ही और ख़बरे जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें